हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो के अंदर मैं Veterinary Counselling के रिगार्डिंग बात करने वाला हूं, जो कि 15% ऑल इंडिया कोटा के लिए होती है। तो देखो, यहाँ पर कुछ मेजर अपडेट्स आए हैं VCI की वेबसाइट के ऊपर। तो अभी के टाइम पे जब आप VCI की वेबसाइट खोलोगे तो यहाँ पर आपको मेजर अपडेट्स मिलेंगे, काउंसलिंग शेड्यूल, इंफॉर्मेशन बुलेटिन वगैरह, इन सारी चीजों के रिगार्डिंग। तो मैं यहाँ पर क्या करूंगा, शेड्यूल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं यहाँ पर शेड्यूल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करता हूं, आप यहाँ पर देख सकते हो काउंसलिंग शेड्यूल जो है वो 2023 के लिए वो यहाँ पर आ चुका है। तो मैं देखो यहाँ पर काउंसलिंग शेड्यूल आपको बता देता हूँ क्या काउंसलिंग शेड्यूल रहने वाला है इस साल। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो काउंसलिंग शेड्यूल है ये एकेडमिक ईयर 2023-2024 के लिए होने वाला है। और जो इसका राउंड वन है, जो इसका राउंड वन है वो इसका 22 सितंबर से लेके 25 सितंबर तक इसका रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग होने वाला है। उसके बाद में जो रिजल्ट होगा वो यहाँ पर 26 सितंबर को आ जाएगा। और जो रिपोर्टिंग है उसके लिए यहाँ पर आपको 3 दिन का टाइम दिया जा रहा है, 27 सितंबर से लेके 30 सितंबर तक। फिर देखो ये तो हो गया राउंड वन। उसके बाद में अब हम बात करते हैं राउंड टू के बारे में। तो देखो जो राउंड टू है जिसके अंदर 2 दिन का टाइम दिया जा रहा है, मात्र 3 अक्टूबर से लेकर 4 अक्टूबर। और जो इसका रिजल्ट होगा वो कब आएगा, 5 अक्टूबर का इसका रिजल्ट आ जाएगा। और जो इसका रिपोर्टिंग पीरियड रहेगा वो भी 3 दिन का रहेगा, 6 अक्टूबर से लेकर 9 अक्टूबर तक। फिर उसके बाद में आप मॉपअप राउंड की का शेड्यूल देखोगे, जब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर भी सिर्फ 2 दिन का रजिस्ट्रेशन का और चॉइस फिलिंग का टाइम दिया जा रहा है, 10 अक्टूबर से लेके 11 अक्टूबर। फिर जो इसका रिजल्ट है वो इसका 12 अक्टूबर को आ जाएगा। और जो इसका रिपोर्टिंग पीरियड है वो इसका सिर्फ और सिर्फ 3 दिन का रहने वाला है। उसके बाद में बात आती है स्ट्रे वैकेंसी राउंड की। तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर वही स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर पाएंगे जिन्होंने यहाँ पे राउंड 1, राउंड 2 और मॉपअप राउंड के अंदर पार्टिसिपेट किया है। अब क्या होगा, मॉपअप राउंड तक जिन भी स्टूडेंट्स ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है उनको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर पेमेंट फीस भरनी पड़ेगी। कितनी, 50,000 रुपीज स्ट्रे वैकेंसी राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को, और 25,000 आपको भरनी पड़ेगी एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेट को। और मैं आपको ये बता दूं कि देखो ये जो फीस भरवाई जा रही है ना आपसे, अगर आप कॉलेज छोड़ देते हो तो आपका जो इस फीस है ये क्या हो जाएगा, फॉरफिट हो जाएगा। तो इस चीज का भी आप ध्यान रखना। फिर देखो इसका जो पेमेंट फीस है, पेमेंट का जो ये फीस है वो आपको कब से करना है, 17 अक्टूबर से लेकर 18 अक्टूबर के बीच में आपको ये क्या कर देनी है, फीस सबमिट कर देनी है। उसके बाद में मैं आपको एक चीज और बता दूं कि यहाँ पर कोई भी फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं होने वाला है स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर। और जो इसका रिजल्ट होगा वो इसका 19 अक्टूबर को यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद में जो रिपोर्टिंग है वो भी यहाँ पर 3 दिन के लिए है, 20 अक्टूबर से लेके 23 अक्टूबर तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस साल बहुत कम टाइम दिया गया है रिपोर्टिंग के लिए।
तो जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर वेटनरी की काउंसलिंग करवाएँगे उन सभी स्टूडेंट से मैं यही कहूँगा कि आप सारी चीजों को देखकर चलना, क्योंकि यहाँ पर जो एक एक दिन रहने वाला है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्योंकि यहाँ पर देखो इन्होंने चॉइस फिलिंग के लिए भी ज्यादा टाइम नहीं दिया है, रजिस्ट्रेशन के लिए भी ज्यादा टाइम नहीं दिया है, और इन्होंने सिर्फ और सिर्फ एक महीने के अंदर अंदर पूरी काउंसलिंग खत्म कर दी, चारों के चारों राउंड्स कंप्लीट कर दिए हैं इन्होंने। फिर उसके बाद में देखो अगर आपको काउंसलिंग के रिगार्डिंग बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है तो आप हमारा काउंसलिंग गाइडेंस भी ले सकते हो, Ayush and veterinary counselling guide, जिसके अंदर हम पूरा डिटेल्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं काउंसलिंग के रिगार्डिंग। उसके लिए आपको क्या करना है, हमारा BEING DOCTOR App download कर लेना है, वहाँ पर आपको हमारा कोर्स मिल जाएगा। सारी चीजों का जो लिंक है वो मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट कर लेना। साथ ही साथ में आप हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन कर लेना, at the rate being doctor NEET, वहां पर काउंसलिंग के रिगार्डिंग में सारे लेटेस्ट अपडेट डालते रहता हूँ। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो जो ये स्ट्रे वैकेंसी राउंड की जो काउंसलिंग है वो यहाँ पर देख सकते हो। जब अलॉटमेंट आ जाएगा मॉपअप राउंड का, मॉपअप राउंड का अलॉटमेंट आने के बाद में जितनी भी सीट्स वैकेंट रहेगी उन सीट्स पे क्या करवाई जाएगी, स्ट्रे वैकेंसी राउंड की काउंसलिंग करवाई जाएगी। और वो जो सीट्स होगी वो पहले आपको बताई जाएगी कि इन कॉलेजों में ये ये सीट क्या है, खाली है। तो देखो फर्स्ट और सेकंड पॉइंट में यही लिखा हुआ था। उसके बाद में देखो लिखा हुआ है the candidate registered for mop up round of, of counselling will be eligible to participate in stray vacancy round. तो देखो यहाँ पर साफ-साफ इन्होंने लिखा है कि जो स्टूडेंट यहाँ पर मॉपअप राउंड में रजिस्ट्रेशन किए हुए होंगे या उससे पहले रजिस्ट्रेशन किए हुए होंगे वही क्या होंगे, एलिजिबल होंगे स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए। फिर उसके बाद में आप नेक्स्ट पॉइंट में देख सकते हो there will be no fresh registration in stray vacancy round. सिर्फ और सिर्फ आपसे क्या करवाई जाएगी, यहाँ पर फीस भरवाई जाएगी 50,000 तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस से, और 25,000 भरवाई जाएगी एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेट से। फिर उसके बाद में आप देख सकते हो vacant seat in all round will be allotted on the basis of merit list. जो भी वैकेंट सीट्स अलॉट होगी यहाँ पर हर राउंड के अंदर, first round, second round, third round और स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर, ये सारी जो सीट्स अलॉट होगी ये सारी की सारी सीट्स हैं मेरिट लिस्ट के ऊपर अलॉटेड होगी। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर आपको काउंसलिंग के रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी हो तो आपको क्या करना है, जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन इन्होंने दिया है वो आपको यहाँ पर पढ़ लेना है। तो देखो यही सारी चीजें थी Veterinary Counselling के रिगार्डिंग। अब मैं आपको एक और बार वेबसाइट खोलकर यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप इंफॉर्मेशन में जब जाओगे तब यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और देखो लिस्ट ऑफ नोडल ऑफिसर, जो नोडल ऑफिसर है उनकी भी यहाँ पर पूरी लिस्ट दी हुई है, और जो इंफॉर्मेशन ब्राउचर है VCI एडमिशन का वो भी यहाँ पर इन्होंने पूरा दिया हुआ है। तो देखो एक बार मैं आपको ब्राउचर भी थोड़ा बहुत खोलकर दिखा देता हूँ और जो जो मेजर मेजर पॉइंट्स है वो भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो पूरा इंफॉर्मेशन बुलेटिन है वो यहाँ पर इन्होंने बताया है। इंफॉर्मेशन बुलेटिन के अंदर आप यहाँ पर देख सकते हो, सबसे पहले इन्होंने पूरा इंडेक्स, इंडेक्स दिया है। इंडेक्स के अंदर पूरा इन्होंने सारी चीजें बताई है कि यहाँ पर क्या-क्या चीजें हमने यहाँ पर इंफॉर्मेशन बुलेटिन के अंदर बताई है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर शुरुआत में आपको इंट्रोडक्शन, ड्यूरेशन कितना है कोर्स का और जो नंबर ऑफ सीट्स हैं उन सारी चीजों के बारे में यहाँ पर इन्होंने बात करी है। फिर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है और एज कितनी होनी चाहिए और एसेंशियल क्वालिफिकेशंस के रिगार्डिंग यहाँ पर बात करी है। फिर उसके बाद में आप देख सकते हो instruction for reporting for admission. तो आपको रिपोर्टिंग के टाइम पर कौन-कौन सी चीज़ों का यहाँ पर सावधानी रखनी है उन सारी चीज़ों के यहाँ पर बात करी गई है। और जो रिजर्वेशन होता है उसके बारे में भी यहाँ पर देख सकते हो। एससी कैटेगरी को यहाँ पर 15% रिजर्वेशन है, एसटी को 7.5%, ईडब्ल्यूएस को 10% और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर को 27%। फिर उसके बाद में काउंसलिंग शेड्यूल तो मैंने आपको बता ही दिया है, काउंसलिंग प्रोसीजर पूरा यहाँ पर बताया हुआ है। उसके बाद में जैसे ही आप यहाँ पर नीचे की साइड आते जाओगे तो देखो यहाँ पर फ्लो चार्ट के थ्रू यहाँ पर पूरा रजिस्ट्रेशन बताया है कि किस तरीके से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन वगैरह होंगे, चॉइस फिलिंग होगी, चॉइस लॉकिंग होगी, काउंसलिंग प्रोसेस किस तरीके से यहाँ पर चलने वाला है। फिर जो कन्वर्जेशन होता है सीट्स का, अगर कोई सीट वैकेंट रह जाती है तो कैसे होगा कन्वर्जन, जैसे कि S T P W D की जो सीट होगी वो एस टी में कन्वर्ट हो जाएगी, S C P W D की एस सी में कन्वर्ट हो जाएगी। इसी तरीके से बाकी की कैटेगरीज की जो सीट होगी वो भी इस तरीके से कन्वर्ट हो जाएगी। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आप अगर रजिस्ट्रेशन वगैरह अगर आपको करना है तो आप देख सकते हो जनरल कैंडिडेट्स के लिए जो रजिस्ट्रेशन फीस है वो हजार रुपये, E W S O B C के लिए नौ सौ रुपये और S C S T P W D candidates के लिए पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस है। और देखो जो मॉपअप राउंड की जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है जो कि रिफंडेबल फीस है वो कितनी है, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए दस हजार रुपये और पाँच हजार रुपये किसके लिए, एस सी एस टी और ट्रांसजेंडर या पीएच कैंडिडेट्स के रिगार्डिंग। अब यहाँ पर बात करेंगे स्टूडेंट्स बहुत सारे मेरे से पूछेंगे कि भैया ये दो दो सिक्योरिटी मनी क्यों बता रखी है। देखो यहाँ पर ये बताया हुआ है इन्होंने, अगर आपको first round second round third round में पार्टिसिपेट करना है तो आपको दस हजार आपको जमा करवानी पड़ेगी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को और एससी एसटी पीएच को और ट्रांसजेंडर को पांच हजार रुपये। फिर उसके बाद में अगर आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो आपको फिफ्टी थाउजेंड तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को देने पड़ेंगे और पच्चीस हजार आपको एससी एसटी और पीएच कैंडिडेट को देने पड़ेंगे। और देखो ये दोनों की दोनों जो फीस है ना, ये क्या है, रिफंडेबल फीस है। जब आपका रिफंड होगा ना तब आपका सिक्सटी थाउजेंड रुपीज आएगा और एससी एसटी के अंदर कितना आएगा फीस, थर्टी थाउजेंड रुपीज आएगा। इन चीजों का भी आप ध्यान रखना। फिर उसके बाद में देखो यही सारे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस वगैरह यहाँ पर बताए हुए हैं इन्होंने। और बाकी की जो चीजें हैं यहाँ पर देखो डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से रिक्वायर्ड होते हैं ये भी बता दिए इन्होंने। और यहाँ पर आप देख सकते हो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी की भी इंफॉर्मेशन वगैरह इन्होंने दे रखी। तो इस तरीके से बस काउंसलिंग ब्राउचर था। मेजर मेजर जो चीज़ें थी वो मैं यहाँ पर कवर कर चुका हूँ और साथ ही साथ में मैं इन सारी चीज़ों को अपने Telegram चैनल के ऊपर भी डाल दूंगा। अगर आपने अभी तक हमारा Telegram channel at the rate being doctor NEET join नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहां पर मैं काउंसलिंग के रिगार्डिंग सारे लेटेस्ट अपडेट्स देता रहता हूँ। तो गाइस आपको कोई भी क्वेरी वगैरह हो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, उन क्वेरीज के ऊपर भी मैं वीडियो लाने की जल्दी से जल्दी कोशिश करूंगा। और गाइस अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में, ताकि उन तक भी हमारी वीडियो पहुंच सके। इस वीडियो के अंदर, अंदर इतना ही था। I hope guys ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।